वहीं ABP गंका से एक्स्क्लूजिव बातचीत में अपढणा यादव ने कहा है कि योगी सरकार उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाएगी मोदी जी के मंत्र को सबक के साथ सबका विकास की तोर पर आगे बढ़ाया जाएगा साथ ही अपढणा यादव ने ये भी कहा कि जो भी दायत्व मिलेगा उसके लिए मैं तयार हूँ ये बात चीट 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 है अपढणा जी पहले तो बहुत बहुत बढ़ाई और शुब कामना है सरकार गठन की कवाय सुरू हो गई क्या कहेंगी सरकार गठन में यही कहूंगी कि ये जो सरकार बन रही है उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाएगी और कल्यान काली जो योजनाएं हैं पहले की और आगे की वी जो मैनिफेस्टों में प्रॉमिस करी गई थी उनको जो है करा जाएगा गरीब से गरीब जो व्यक्ति है जो पंडित दीन देयाल उपाध्याई जी की जो थियोरी है उन्होंने कहा कि अंतियो दैपत पे अंतिम चरण के अंतिम पंक्ति के अंतिम व्यक्ति को भी मिले ये हमारा लक्ष रहेगा और मोदी जी का जो मंत्र है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास इसको आत्म साथ करते हुए आदरनी ये शश्वी मुख्य मंत्री श्रीयो जो भी दायत तो मिलेगा मैं उसके लिए तयार हूँ पर मैं ये सवाल जो है शीर्ज नेतुरित पर छोड़ती हूँ अपढ़ना यादव सेवा के लिए आई है अपढ़ना यादव राश्टर धर्म का पालन करने आई है ये बात सब मुझे लगता है शीर्ज नेतुरित पर पार्टी पर मैंने छोड़ दिया अपने लंबे समय तक आप सपा के साथ काम करती रहीं अब कई महीने हो गए हैं क्या फर्क देख पा रहे हैं दोनों दिलों में किस तरह का अलग अलग परिवारों में क्या फर्क भारतिये जंता पार्टी के सभी लोगों से बहुत ही कि कोई आशकता नहीं है राश्ट्र धर्म का पालन सब लोग करते पॉलिसी मेकिंग में भी और लोगों को सेवा करें प्रचंट महुमत की सरकार वनी एक सबसे बड़ी वजह क्या है जो आज ये महाल बना जी भारतिये इंता पार्टी उम्मीद से भेतर प्रदेशन कर डिस्क्रिमिनेट नहीं किया सब को दिया तो जो है ये कहना कि जो है तिर्फ जो है उत्तर प्रदेश में मुसलमानों ने वोट किया है भारतिय जंता पार्टी के लिए या हिंदूों ने वोट किया है भारतिय जंता पार्टी के लिए ये नहीं है हिंदू मुस्लिम से किसा कि सब के सब हैं भाजपाय सारे लोगों ने वोट किया यह सब की सरकार बनी है और राम राजी की जो कल्पिना है वो इसी सरकार में फरलिखते की जिए